नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. शुक्रवार का दिन है। आज आप रात में सोने के पहले तक कुछ ऐसे उपाय हैं जो कर सकते हैं जिससे धन की देवी लक्ष्मी का निवास आपके घर में होता है और तमाम परेशानियों का भी अंत होता है। शुक्रवार के दिन शाम के समय, यानी थोड़ा सा अंधेरा हो जाए या गोधूली वेला, प्रदोष काल जिसे कहते हैं, अगर गाय के घी का दिया घर के ईशान कोण, यानी जहां आपका पूजा स्थान है, पूर्व उत्तर कोने में अगर आप जलाते हैं और उसमें मौली धागा की बाती बना के डालते हैं, यानी रुई की बाती नहीं बनानी है, और इस घी के दिए में एक दो पंखुड़ी केसर के डाल दें, यकीन मानिए धन वृद्धि के योग बनने लगते हैं। जीवन में घोर से घोर दरिद्रता क्यों ना हो, वो समाप्त होने लगती है। अगर आप शुक्रवार के दिन जो छोटी कन्याएं हैं उन्हें सफ़ेद चीज़ खिलाते हैं, सफ़ेद मिठाई खिलाते हैं, तो यकीन मानिए जल्द ही आपके घर में खुशियां बरसने लगती है। तो ये आप आगे से ज़रूर आजमाइएगा और देखिएगा कैसे जीवन में तमाम परेशानियों का अंत होने लगता है। आप धन को परमानेंट अपने घर में रखना चाहते हैं, हर कोई चाहता, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं, तब क्या करेंगे? शुक्रवार के दिन एक पीला कपड़ा लें। अब उसमें पांच पीली कौड़ी, छोटी वाली कौड़ी रखें, थोड़ा सा केसर यानी एक चुटकी, एक चांदी का सिक्का, सब कुछ बांध लें, माता लक्ष्मी के पास रख दें, पुष्प अक्षत कुमकुम से पूजन करें और फिर आप इसे ले जाकर अपने तिजोरी में, गले में रख लें। यकीन मानिए आप व्यापारी हो या फिर आप जॉब करते हो, धन की तमाम परेशानियां का समाप्त होगा और घर में पैसा आने लगेगा। अगर आपके घर में शंख है तो सुबह शाम शंख तीन तीन बार जरूर बजाइए। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जाएं दूर चली जाती हैं और घर में बरकत होने लगती है। बहुत सिंपल सिंपल उपाय है। आप अगर पति पत्नी में प्रेम नहीं है तो इस शुक्रवार के दिन या फिर आप किसी भी दिन, शुक्रवार का दिन होना चाहिए, आप माँ लक्ष्मी को खीर अर्पित कर, सफ़ेद मिठाई अर्पित कर, या फिर ऐसे ही आप खरीद के ले आइए और सफ़ेद चीज़ें पति पत्नी एक दूसरे को खिलाते हैं तो यकीन मानिए आप दोनों में प्रेम बढ़ता चला जाता है। वैसे तो शुक्रवार के दिन मंदिर में इत्र भी दान करना चाहिए, या फिर आप माँ लक्ष्मी को रोज रुई में थोड़ा सा इत्र लगाकर गुलाब का उनके चरणों में अर्पित करें और फिर कहीं बाहर जाना है तो यही रुई उठाकर अपने पॉकेट में रख लें। इससे आपका काम भी बनने लगता है और काम में अड़चने जो आ रही थी वो भी दूर होने लगती है, यानी माँ लक्ष्मी का विशेष कृपा इस इत्र में आ जाता है।
शुक्रवार के दिन अगर आप ओम श्रीं श्रियै नमः, ओम श्रीं श्रियै नमः इस मंत्र का जप करते हैं रात में सोने के पहले, तो यकीन मानिए जीवन से धन की समस्या भी दूर होती है और माँ लक्ष्मी आप पर कृपा भी बरसाती हैं। बहुत ही शुभ चीज़ें हैं दोस्तों। शुक्रवार के दिन अगर आप एक मुट्ठी अक्षत, जिसे हम बिना टूटा हुआ चावल कहते हैं, बहते हुए जल में बहाते हैं, माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करते हैं, माँ हमारे जीवन की परेशानियाँ, धन रूपी परेशानियाँ दूर करो। और आप यकीन मानिए ऐसा करके जल में चावल डालने से धन की वृद्धि होती है। और याद रखिएगा, पीछे मुड़कर मत देखिएगा, चुपचाप घर चले आइए। माता लक्ष्मी कृपा बरसाने लगती है। अब शुक्रवार के दिन इतने सारे उपाय हमने बताए, एक दो भी अगर आप कर लेते हैं तो धन की समस्याएं दूर हो जाएगी। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर।